हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Nitesh, आप देख रहे हैं NKDJHR। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बहुत लोग सोचते होंगे कि आखिर Infinix के फ़ोन इतने सस्ते क्यों आते हैं, या वो मार्केट में अच्छे फ़ोन सस्ते दाम में लॉन्च करना चाहती है। दोस्तों, कोई भी कंपनी अपना घाटा नहीं लगाना चाहेगा क्योंकि बिजनेस बिजनेस होता है। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कि क्या है राज Infinix इतने अच्छे फ़ोन्स को सस्ते दाम में क्यों लॉन्च करती है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ subscribe कर लीजिएगा। दोस्तों, Infinix नया मोबाइल लॉन्च तो करता है, लेकिन प्रोसेसर वही P twenty Helio G thirty five का देता है, जो कि पुराना प्रोसेसर है। तो इस सब में उसका पैसा बचता है। रेडमी और रियलमी नया फ़ोन लॉन्च करता है लेकिन नया प्रोसेसर के साथ, जो कि लेटेस्ट प्रोसेसर होता है। लेकिन Infinix ऐसा नहीं करता, क्योंकि प्रोसेसर में पैसे Infinix काटता है और कैमरा में भी काटता है। कैसे काटता है चलिए देख लेते हैं। रियलमी और रेडमी के कैमरास में सेंसर जो लगा होता है वो किसी ब्रांड का होता है, जैसे कि सोनी, सैमसंग। लेकिन Infinix ऐसा नहीं करता। Infinix ऐसा कंपनी का कैमरा सेंसर खरीदता है जो कि बाज़ार में ज़्यादा नहीं बिकता, और ज़्यादा नहीं बिकता है इसलिए Infinix का मोबाइल सस्ता होता है। Infinix भी अच्छा काम कर रहा है, क्योंकि बहुत ऐसे आदमी हैं जो कि सेंसर से उसको कोई मतलब नहीं, कैमरा से कोई मतलब नहीं है, कॉल करने के लिए यूज करते हैं। चलिए दोस्तों, यहीं पर एंड करते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।